हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करेंगे New Zealand legends South Africa legends के बीच में the road safety T twenty के जो मैचेस चल रहे हैं, road safety T twenty world series 2022 के matches New Zealand legends versus South Africa legends के बीच में। इस मैच को हम कवर करेंगे। साउथ अफ्रीका लेजेंड्स की प्लेइंग इलेवन तो आपने इंडिया के मैच में देख ली, जब India legends South Africa legends ने अपना पहला मुकाबला खेला था road safety T twenty world series twenty twenty two का। बट न्यूजीलैंड की क्या प्लेइंग इलेवन होगी, कौन से प्लेयर्स एक्टिव हैं और किन को हमें पिक करना है, कप्तानी वाइस कप्तानी ऑप्शन, सब कुछ वीडियो में देखेंगे। बस वीडियो को आपको ध्यान से देखना है, मैं आपको सारी चीज़ें क्लियर कर दूंगा इस मैच के रिगार्डिंग। एक और चीज़ यहाँ पे आपको बता दूं, आपके लिए गारंटीड ग्रैंड लीग्स वगैरह यहाँ पे रखी गई हैं फैन टू प्ले पे, जो कंफर्म होती हैं, यानी कि अगर ये फिल नहीं भी होती हैं तो भी ये लाइव रहेंगी, ये कैंसिल नहीं होती हैं। इसलिए फैन टू प्ले पे ये ग्रैंड लीग्स आप ज़रूर ज्वाइन करिए, क्योंकि ये अनफिल रह जाती हैं। अनफिल रहती हैं तो प्रॉफिट होता है जिन्होंने ज्वाइन किया उनका, और जो घाटा होता है वो होता है साइट का। अब साइट देखिए घाटा बियर कर रही है, तो ये तो हमारे लिए अच्छा है कि हमें अपॉर्चुनिटी मिल रही है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा विन कर सकें कम से कम कॉम्पिटिशन में। तो आज ही फैन टू प्ले को डाउनलोड करिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, और Refer Code FX लगाएंगे तो आपको ऐसी फ्री एंट्रीज वगैरह डेली देखने को मिलेंगी लगभग हर एक मैच में। जो भी FX यूजर है वो जानता है कि Refer Code FX लगाने के बाद उसको कितनी फ्री एंट्री मिली। लगभग हर मैच में दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार की एंट्री फी तो फ्री रहती है। आपको बस ज्वाइन करना है और अगर आपका लक अच्छा रहा तो आपको अच्छे प्राइजेस लग सकते हो। जल्दी से इनको भी ज्वाइन कर लीजिए। फैन टू प्ले का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, और Refer Code FX लगाना मत भूलना, क्योंकि जो भी लोग FX कोड लगाते हैं उन्हीं को ये bonus free entries give aways वगैरह शो होती हैं। ठीक है, ये हो गया Refer Code FX और नीचे लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में। अब बात करते हैं इस मैच की, क्या प्लेइंग इलेवन है, क्या कुछ कंडीशंस हैं। सो गाइस, ये चौथा मुकाबला है road series T twenty world series का, जिसमें आप देख सकते हैं ये मैच भी Green Park Kanpur में खेला जाएगा। पिछले तीन मैच भी Green Park Kanpur में खेले गए। अब देखिए रोमांचक मैच होते हैं, एंटरटेनमेंट के पर्पज से सीरीज कराई जा रही है, तो बैटिंग अच्छी होगी। ये विकेट जो है ये जानबूझ के जो है बैटिंग फ्रेंडली बनाया जाता है, इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखिए। आप ये मत सोचिए कि विकेट कैसा होगा, ये कोई इंटरनेशनल मैच नहीं चल रहे, ये पर्पस इनका सिर्फ एंटरटेनमेंट है। बड़े प्लेयर्स को लाना, वो फॉर्म में हो ना हो, पिच ऐसी बनाना कि रन्स ज़्यादा से ज़्यादा बने। तो बैटर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे, खास करके जो पिछले एक दो साल में एक्टिव हैं, यानी जिन्होंने रिसेंटली 2022 2021 में क्रिकेट खेली है, वो आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे प्लेयर्स। और वो मैं आपको बता दूंगा आगे वीडियो में कौन से प्लेयर थोड़े एक्टिव हैं, उनको आपको टीम में लेना है। और पिच तो बैटिंग फ्रेंडली है, बिल्कुल मान के चलिए एंटरटेनमेंट गेम्स हैं। सो इसमें आपको वो जो है वो वैसी पिच नहीं दिखेगी, स्लो पिच वगैरह नहीं दिखेगी जिसमें प्लेयर स्ट्रगल कर रहा है। स्ट्रगल वाले मैचेस नहीं है, एंटरटेनमेंट वाले मैचेस हैं। मैच प्रीव्यू में मैं आपको बता देता हूँ, न्यूजीलैंड लेजेंड जो है पहली बार ये टीम बनी है न्यूजीलैंड लेजेंड्स की। पिछले साल रोड सेफ्टी में न्यूजीलैंड जो लेजेंड्स थे वो नहीं थे। इसमें बड़े बड़े प्लेयर जैसे कि रॉस टेलर हो गए, स्कॉट स्टायरिस हो गए, काइल मिल्स हो गए, शेन बॉन्ड हो गए, ये लोग खेलेंगे। शेन बॉन्ड को आप जानते हैं 2016 में लास्ट खेले थे लीग्स वगैरह, उसके बाद से उन्होंने नहीं खेला है। इनको भी लगभग आप देखिए कितने साल हो गए, लगभग छः सात साल हो गए क्रिकेट को छोड़े हुए। सो प्लेयर बहुत बड़े हैं, नाम बहुत बड़े होंगे, बट दिक्कत क्या है उनके साथ कि उन्होंने क्रिकेट खेली नहीं है बहुत टाइम से। और कुछ प्लेयर ऐसे भी मिलेंगे जैसे रॉस टेलर हो गए, एंटोन डेविचिच हो गए, जिन्होंने लगभग पिछले एक दो साल में काफ़ी क्रिकेट खेली है, तो वो प्लेयर आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फैंटेसी टिप्स में आपको बता देता हूँ पिछले एक साल में किन प्लेयर्स ने ज़्यादा क्रिकेट खेली है। नील ब्रूम ने नौ मैचेस खेले, तैंतीस फैंटेसी पॉइंट पर मैच इन्होंने आपको दिया। अगर आप फैंटेसी पॉइंट्स के परस्पेक्टिव में बात करें, रिसेंटली आपने देखा होगा इनको न्यूजीलैंड की जो डोमेस्टिक लीग्स होती है उनमें खेलते हुए। रोड्स देखिए दो मैच खेल चुके हैं, forty seven point five fantasy point पर मैच दिए, जॉन्टी रोड्स हैं ये। इसके अलावा जे वार्थ ने एक मैच खेला, 60 फैंटेसी पॉइंट पर मैच इनके। और हमीश बेनेट, इन्होंने 10 मैच खेले, 30 फैंटेसी पॉइंट पर मैच इनके। ये एच बेनेट है, हमीश बेनेट। हमीश बेनेट को आपने रिसेंटली 2022-21 में ही देखा है और डेथ बॉलर भी हैं ये। टोटल मैचेस की बात करें, इस वेन्यू पे सिर्फ एक मुकाबला हुआ और डोमेस्टिक लेवल पे अगर देखें, इंटरनेशनल लेवल पे एक मुकाबला, डोमेस्टिक पे सात हुए मुकाबले, ठीक है। स्कोरिंग पैटर्न वगैरह आपके सामने है, हाँ, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के स्कोरिंग पैटर्न और डोमेस्टिक के स्कोरिंग पैटर्न। डोमेस्टिक में काफ़ी ज़्यादा रन बनते हैं यहाँ पे। इंटरनेशनल लेवल पे आखिरी मैच इंडिया इंग्लैंड का हुआ था, जिसमें स्पिन पेस का फाइव रेशो फोर रेशो रहा था और स्कोरिंग अराउंड 145 प्लस हुई थी। ये इंटरनेशनल का रिकॉर्ड है, 2017 में आखिरी मैच यहाँ पे हुआ था। और लास्ट मैचेस की हम बात करें तो देखिए यहाँ पे आईपीएल के कुछ मैचेस हुए थे, बट उसके बाद लास्ट तीन मैचेस रोड सेफ्टी के हो गए। यानी रोड सेफ्टी का पहला मुकाबला India legend South Africa legends के बीच का, ये देखिए इसमें seven wicket spinners six wicket pacers को मिली और स्कोरिंग हैवी हुई थी, इंडिया ने दो सत्रह बनाया। इसके बाद एक मुकाबला हुआ बांग्लादेश वेस्ट इंडीज़ का, ये सेकंड मुकाबला था रोड सीरीज़ का, ये देखिए जिसमें सेवन रेशो फोर रहा है स्पिन वर्सेस पेस का रेशो और स्कोरिंग थोड़ी सी लो हुई थी। बट लास्ट मैच जो हुआ थर्ड वाला जो रोड सेफ्टी मुकाबला था, इसमें अगेन दो हज़ार दो सौ प्लस क्रॉस हुआ, श्रीलंका ने 200 प्लस बनाया, ऑस्ट्रेलिया ने भी 180 बना लिया था और यहाँ पे स्पिन को चार विकेट, पेस को छः विकेटें मिली। तो देखा गया है कि पेस स्पिन का कोई ज़्यादा महत्व नहीं है, ऐसा नहीं है कि विकेट सिर्फ पेसर्स या फिर सिर्फ स्पिनर्स के लिए बनाया गया, एक बैटिंग फ्रेंडली सरफेस दिया गया है। और टॉस कंडीशंस पे अगर कुछ अपडेट होती है तो वो मैं आपको दे दूंगा। अभी फिलहाल तो आप बस ये कोशिश करिए कि 2019, 20, 21, 22 के प्लेयर पकड़िए अपनी टीम में जिन्होंने रिसेंट टाइम में क्रिकेट खेली है। नाम से ज़्यादा आप परेशान होइएगा मत। मैं आपको बता दूंगा कुछ डेथ बॉलर्स भी जिनको आपको थोड़ा सा टीम में रखना पड़ेगा और कुछ टॉप ऑर्डर के अच्छे प्लेयर हैं और ऑलराउंडर्स भी कुछ बताऊँगा, वीडियो को बस देखते रहिए। ये कुछ मैचेस है जो लास्ट यहाँ पे खेले गए। अब देख लीजिए न्यूजीलैंड लेजेंड्स की टीम तो अभी अभी फॉर्म हुई है तो इनका कोई पास्ट हिस्ट्री नहीं है, बट साउथ अफ्रीका लेजेंड्स जो है वो पहले खेल चुकी है, लेजेंड्स की लीग्स वगैरह खेल चुकी है। तो इन्होंने जो आखिरी पांच मैचेस खेले वो आपके सामने, कैसा परफॉर्मेंस है क्या है वो सब यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। ये बांग्लादेश लेजेंड्स से एक मैच जीते हैं और इंग्लैंड लेजेंड्स से भी एक मैच जीते हैं साउथ अफ्रीका लेजेंड्स। बाकी इंडिया लेजेंड्स से हारे हैं, अभी आपने लास्ट मैच देखा उसी में हारे, और उसके पहले भी ये इंडिया लेजेंड से पिछले साल भी हारे थे और श्रीलंका लेजेंड से भी ये हारे थे।
तो बहुत दमदार टीम नहीं है साउथ अफ्रीका लेजेंड्स, ठीक ठाक टीम है। प्लेयर बैटल की बात करें, ज़्यादा कुछ प्लेयर बैटल है नहीं, इस पर चर्चा करने की जरूरत है नहीं, वैसे ही बहुत पुराने मिलेंगे अगर मिलेंगे भी तो। जल्दी से प्लेइंग इलेवन देख लो साउथ अफ्रीका की, तो आप लोग को पता ही है प्लेइंग इलेवन, एक बार फिर से बता देता हूँ। एंड्रू पुटिक ओपन करेंगे मॉर्ने वैन विक के साथ। अगर आप फॉर्म देखें ना तो देखिए वैसे तो इनका 25 का एवरेज होता है पुटिक का, 30 का वैन वैन विक का आ, होता है एवरेज। वैन विक थोड़े ज़्यादा अच्छे प्लेयर माने जाते हैं, विकेट कीपर बैटर भी हैं। अगर आप देखें तो मोस्टली यही विकेट कीपरिंग करते हैं टीम से, अनटिल अनलेस पुटिक मेंशन हो, पुटिक है तो विकेट कीपर, बट ये विकेट कीपरिंग करते नहीं है। अगर हम रिसेंट परफॉर्मेंस देखें पिछले छः सात मुकाबलों में जो भी इन्होंने खेला है तो उसमें आप देखेंगे पुटिक की परफॉर्मेंस ठीक है, बट मॉर्ने वैन विक की परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छी है, ठीक है। तो इसका आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, मॉर्ने वैन विक इस टीम के सबसे ज़बरदस्त बैटर हैं। फिर आते हैं एल्वेरो पैटरसन, थोड़ा सा इनका बैटिंग फॉर्म गड़बड़ है, बट ये बॉलिंग एडवांटेज आपको देते हैं, एक ओवर से लेके इवन चार ओवर तक भी मैच में पूरे कर जाते हैं। तो ये सामने वाली टीम के जो भी लेफ्ट हैंडर्स हैं उनके सामने कुछ ओवर्स ज़रूर डालेंगे, बॉलिंग ज़रूर करेंगे, और बैटिंग इनकी ठीक ठाक है, बहुत अच्छी नहीं है बट ठीक ठाक बैटिंग बोल सकते हैं। फिर आते हैं जे रोडोल्फ, तैंतीस का बैटिंग एवरेज होता है इनका, रिसेंटली बहुत अच्छे फॉर्म में नहीं है, बड़े स्कोर्स लगाते हैं, बट वही है कि एक लंबे टाइम से खेले नहीं है, आप कैसा परफॉर्मेंस कैसा फॉर्म पकड़ेंगे वो देखना होगा। हेनरी डेविस तेईस का एवरेज रखते हैं, बट रिसेंटली इनका फॉर्म बहुत ज़्यादा खराब चल रहा है, आखिरी चार छः मैच में कुछ भी अच्छा नहीं किया, सो इनको भी आप मेरे हिसाब से छोड़ सकते हैं। जॉन्टी रोड्स आपको पता है वर्ल्ड के बेस्ट फील्डर है, प्लस बैटिंग अच्छी कर लेते हैं और बॉलिंग नहीं करते। अगर आप देखें इनके बैटिंग परफॉर्मेंसेस तो वो काफ़ी अच्छे हैं, मतलब सेटिस्फैक्ट्री है। लास्ट मैच में थर्टी रन का जो नॉक था वो अच्छा था, उसके पहले एक बीस रन का नॉक लगाया था लेजेंड्स लीग में, वो अच्छा था। सो, ये छोटे छोटे नॉक्स इनके आते रहते हैं, कैमियो आते रहते हैं, बहुत ज़्यादा स्कोरिंग तो नहीं कर पाएंगे, बहुत डाउन बैटिंग करने आते हैं, कभी कभी होता होता है कि बैटिंग ही ना आए, जैसे एक बार यहाँ पे हुआ है, तो ये इनके साथ थोड़ी सी दिक्कत होती है। फिर जोहान बोता आते हैं, ये तीन से चार ओवर बॉलिंग डालेंगे और ठीक ठाक बैटिंग कर सकते हैं। आमतौर पर इनकी बैटिंग आती नहीं है और आती भी है तो बहुत अच्छा स्कोर नहीं करते, बहुत विकेट टेकिंग ऑप्शन भी नहीं है जोहान बोता, फॉर्म भी इनका गड़बड़ चल रहा है पिछले तीन चार मैच अगर हम इनको उठा के देखें। जोहान वेंडरवर्थ की बात करें तो इनके पिछले दो मैचेस से काफ़ी विकेट लग रहे हैं। लास्ट मैच में दो विकेट निकाले, उसके पहले लेजेंड्स लीग में एक आध विकेट लिया था, और बैटिंग भी टाइम आने पे ये कर सकते हैं, ये थोड़े से ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए हो सकते हैं। फिर आते हैं एडी ली, बहुत अच्छे फॉर्म में नहीं है, देख सकते हैं। क्रूजर भी बहुत अच्छे फॉर्म में नहीं है, हालांकि क्रूजर निटिनी के साथ डेथ में गेंदबाजी करते हैं, क्रूजर चार ओवर लगभग कंफर्म करने चाहिए, बट कभी कभी उनका भी ओवर कट जाता है। निटिनी के आमतौर पर चार ओवर रहते हैं। लास्ट मैच में I think निटिनी निटिनी का जो कैच था, जैसे सचिन तेंदुलकर को उन्होंने बॉलिंग कराई थी आई थिंक, सो इनका कैच छूटा था, ड्रॉप हुआ था, पता नहीं निटिनी थे क्रूजर थे, मुझे निटिनी का ध्यान है, ठीक है। सचिन सर का जो है वो कैच छूट गया था, वरना इनको एक और विकेट मिलती, पिछले मैच में इनको एक विकेट मिली थी, दो हो जाती है, ठीक है। ये फिर भी एक अच्छे बॉलर हैं और डेथ ओवर्स में आते ही हैं, ये विकेट लेते ही हैं, इनको आप जरूर ट्राई कीजिए टीम में। फिर बेंच में इनके पास वेनॉन फिलेंडर है, बहुत अच्छे फॉर्म से नहीं गुजर रहे थे फिलेंडर जब इन्होंने क्रिकेट छोड़ी, बट फिलेंडर जो है वो बैटिंग बैकअप अच्छा दे जाते हैं, यानी कि अगर बॉलिंग में नहीं भी चले तो इनको प्रमोशन कर दे मिल जाता है हिटिंग वगैरह के लिए, ये उस टाइप के प्लेयर हैं। फिर लेंस क्लूजनर है इनके पास, जब ये लास्ट खेले थे तब 2015 के आसपास आई थिंक खेले थे, आ, सचिन सुपर्स करके जो एक होती थी टीम होती थी, फ्रेंचाइजी होती थी, कुछ ऐसी करके, पूरा नाम तो नहीं पता बट सचिन सुपरस्टार ऐसे कुछ करके होता था। तो उसमें इन्होंने डेथ बॉलिंग कराई थी आई थिंक, तो वो 2015 के आसपास खेले थे। उसके बाद फिर डायरेक्ट लेजेंड्स लीग में आए हैं। तो देखना होगा अगर खेलते भी हैं तो कैसा क्या परफॉर्मेंस रहता है। लेंस क्रूजर का अच्छे ऑलराउंडर माने जाते थे अपने टाइम के। फिर आते हैं थैंडी शिबलाला, ये देखिए right arm off break bowler हैं। पिछले साल लेजेंड्स लीग में थोड़ा सा अच्छा परफॉर्मेंस था, यानी एक मैच में दो विकेट ले गए, एक में शून्य, एक में तीन, एक में शून्य, तो इंपैक्टफुल प्लेयर है, या तो विकेटलेस जाएंगे या फिर मैच का रुख बदल देंगे, ग्रैंड लीग के प्लेयर हैं। फिर आते हैं जंडा डुब्रॉइन, ये भी देखिए बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं। बॉलिंग फॉर्म बहुत अच्छा इनका नहीं देखा गया, बैटिंग फॉर्म भी अच्छा नहीं देखा गया। अब न्यूजीलैंड लेजेंड्स की बात करते हैं तो देखिए नील ब्रूम सुपर स्मैश वगैरह खेलते हैं, न्यूजीलैंड की जो टी ट्वेंटी लीग होती है उसको खेला हुआ है रिसेंटली, और भी कुछ लीग्स वगैरह खेली हुई हैं। तो पिछले एक दो साल में इन्होंने काफ़ी क्रिकेट खेली है बाकी प्लेयर्स के मुकाबले। तो नील ब्रूम आपके लिए इंपॉर्टेंट है, हम तो इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी बनाते थे, आपको याद होगा, पिछले एक दो साल की ही बात है। सो ब्रूम आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, सुपर स्मैश के प्लेयर हैं और टॉप ऑर्डर के प्लेयर हैं, ये आपकी टीम में होने चाहिए। फिर आते हैं स्कॉट स्टायरिश। स्टायरिश तो देखिए काफ़ी टाइम से क्रिकेट नहीं खेले, आई थिंक दो हज़ार पंद्रह सोलह में लास्ट खेले थे स्टायरिश, उसके बाद से इन्होंने क्रिकेट खेली नहीं है, तो एक लंबा गैप हो गया पाँच छः साल का, पता नहीं कैसा खेलेंगे। उस टाइम के अच्छे ऑलराउंडर माने जाते थे और स्टैट भी इनके आप देखिए ठीक ठाक दिख रहे हैं, तो ये भी आपको ले लेने हैं, बट फॉर्म की मैं गारंटी नहीं दे सकता। फिर नंबर तीन पे आएंगे रॉस टेलर, बहुत ज़्यादा पुराने प्लेयर नहीं है, मतलब है तो बहुत पुराने प्लेयर बट क्रिकेट से अगर आप देखें तो जुड़े हुए हैं और 2021 2022 में काफ़ी क्रिकेट खेली हुई है इन्होंने, ठीक है। तो रॉस टेलर को आप जो है इग्नोर मत करना, बड़े प्लेयर हैं, अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। फिर आते हैं एंटोन डेविचिच, इन्होंने भी देखी 2020-21 में काफ़ी क्रिकेट खेली हुई है, बहुत ज़्यादा टाइम इनको भी क्रिकेट छोड़े नहीं हुआ है। चौबीस का इनका एवरेज बनता है और अगर आप देखें परफॉर्मेंस वाइज तो काफ़ी अच्छा करते हैं। देखिए लेजेंड्स लीग में आमतौर पे आप पाएंगे कि ज़्यादातर प्लेयर जो हैं वो चौंतीस पैंतीस से ऊपर के ही रहते हैं, तो ये चीज़ को आपको थोड़ा सा देखना है। बट कुछ प्लेयर जो है वो चालीस के भी ऊपर रहते हैं। कोशिश करिए जो चालीस के ऊपर प्लेयर है उनको आप ज़्यादा टीम में पिक ना करें, क्योंकि उनकी सीधी सी बात है थोड़ा बहुत तो जो है बॉडी जवाब दे जाती है। बट जो पैंतीस के आसपास प्लेयर्स है ना वो फिर भी थोड़ा सा अच्छा खेल सकते हैं, चालीस बयालीस पैंतालीस वालों से तो अच्छा खेल सकते हैं। एंटोन डेविचिच अच्छे ऑलराउंडर हैं, इवन हम इनको एक दो साल पहले ग्रैंड लीग में और स्मॉल लीग में कैप्टन भी करते थे, स्मॉल लीग में ही करता था, मुझे एक दो साल पहले का याद है, ठीक है। तो जब तक ये खेलते रहे अच्छा खेलते रहे, बट थोड़ा सा फिर फॉर्म बिगड़ता है, प्लेयर क्रिकेट से दूर जाता है। आपको मेरे हिसाब से इनको टीम में कंसीडर करना है और इवन जीएल में ट्राई करना है। कई कई मैचेस में ये पूरे पूरे चार चार ओवर भी डालते देखे ही जा सकते हैं, ठीक है। आप इनकी पुरानी हिस्ट्री निकालिए, दो हज़ार बीस इक्कीस तक में ही आपको पता चल जाएगा किस टाइप के प्लेयर थे ये। फिर आते हैं डीन ब्रॉनिल, बाईस का बैटिंग एवरेज है, बहुत अच्छे फॉर्म में नहीं है, इनको छोड़ सकते हैं आप। फिर एरोन रेडमंड है, ये इंपैक्टफुल प्लेयर है, लगभग हर दूसरे तीसरे मैच में बड़ा स्कोर करने के लिए जाने जाते हैं, सतहत्तर मैच का एक्सपीरियंस, बाईस का बैटिंग एवरेज है, ये आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए अच्छे हो सकते हैं। फिर क्रैग मैकमिलन आते हैं, ये बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, इनको आप ट्राई कर सकते हैं टीम में। गैरेथ हॉपकिंस है, ये भी देखिए एज एन ओपनर भी टीम इनको पहले ट्राई करा करती थी, बट इस टीम में मुझे लगता है ये बहुत डाउन बैटिंग करने आ सकते हैं। फिर शेन बॉन्ड है टीम के पास, आखिरी जो 2016 में कुछ मैचेस खेले थे उसमें ये विकेटलेस जा रहे थे, उसके बाद से फिर खेले नहीं कोई लीग वगैरह, तो देखना होगा कैसी क्या वापसी करते हैं। बहुत अच्छे बॉलर माने जाते हैं अपने टाइम के, 40 मैच में देखिए इक्यावन विकेटें भी है, फास्ट बॉलर हैं, डेथ में भी इनसे बॉलिंग एक्सपेक्टेशन रहेगी मेरे हिसाब से। हमीश बेनेट रिसेंट टाइम में ही खेलते हुए आपको देखे हैं, ये भी डेथ ओवर्स में गेंदबाजी कर सकते हैं, और काइल मिल्स ये भी डेथ में गेंदबाजी कर सकते हैं। इनके रिसेंट परफॉर्मेंसेज अच्छे रहे थे, हालांकि ये भी लगभग पाँच छः साल पहले खेले थे, ठीक है। तो वही है कि हमीश बेनेट वगैरह का तो हम बोल सकते हैं, डेविड वगैरह का ये लोग फिर भी अच्छा कर सकते हैं। अब बॉन्ड पे क्या कमेंट करें, काइल पे क्या कमेंट करें, छः छः साल पहले क्रिकेट छोड़ी हुई है और छः छः साल पुराने रिकॉर्ड हमारे पास अवेलेबल है। तो देखिए ऑन फील्ड अब प्रेजेंस से ही समझ में आएगा। एक मैच या तो आप हो जाने दीजिए, एक मैच हो जाएगा तो आपको देखिए लाइव मैच देखेंगे तो फिटनेस का पता तो चल ही जाएगा, कौन कैसी बॉलिंग कर रहा है, आ, किसकी बॉल्स जो है ज़्यादा वाइड जा रही हैं या फिर कौन विकेट टू विकेट बॉलिंग कर रहा है, आपको लाइव मैच देख के पता चलेगा। तो एक मैच तो थोड़ा सा रिस्की रहेगा, जब ये एक मैच हो जाएगा तो उसके बाद हमें काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। बेंच में इनके पास जैकब ओराम है, जेमी हाउ है और ब्रूस मार्टिन है, ये कुछ और ऑप्शंस इनके पास अवेलेबल हैं बॉलिंग में और बैटिंग में। यहाँ पे डेथ ओवर्स की बात करें तो मेरे हिसाब से न्यूजीलैंड लेजेंड्स की तरफ से हमीश बेनेट और शेन बॉन्ड, इनको करनी चाहिए डेथ में गेंदबाजी, और इनके पास आ, काइल मिल्स भी है, ठीक है। ये देखिए काइल मिल्स अच्छा रिकॉर्ड था जब छोड़ी थी क्रिकेट। साउथ अफ्रीका लेजेंड्स की तरफ से निटिनी और क्रूजर से मैं डेथ में बॉलिंग एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, मोस्टली यही लोग जो है डेथ ओवर्स में बॉलिंग करने आते हैं। सो अब हम बात करते हैं फैंटेसी टीम की।
सो गाइज ये मेरी टीम रहने वाली Fan2Play एप्लीकेशन पे। अगर आपने यहाँ पे साइन अप नहीं करा तो Refer Code FX लगा के साइन अप कर लीजिए। जो भी लोग Refer Code FX लगा के साइन अप करेंगे Fan2Play एप्लीकेशन पे उनको मिलेगा बोनस, फ्री एंट्रीज और गिव अवेज वगैरह। डिस्क्रिप्शन में लिंक Fan2Play का दिया हुआ है और टेलीग्राम से भी जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम पे आपको फाइनल टीम के मैं अपडेट्स वगैरह प्रोवाइड करूँगा। स्टैट्स के बेस पे जो मेरी टीम फॉर्म हुई है उसमें मैंने एंड्रू पोटिक को लिया है, मॉर्ने वैन विक को लिया है, एल्वेरो पैटरसन को लिया, रॉस टेलर, नील ब्रूम को टीम में शामिल किया है, जोहान वेंट को लिया है, स्कॉट स्टायरिश को लिया है, एंटोन डेविचिस, हमीश बेनेट मेरी टीम में है, शेन बॉन्ड है और मैंने यहाँ पे माख्या नटेनी को लिया है। यहाँ पे देखिए आप ट्राई करना चाहें तो आपके पास काफ़ी ऑप्शंस भरे पड़े हैं। जैसे अगर आप साउथ अफ्रीका की तरफ से देखें तो बैटिंग में आपके पास एक जॉन्टी रोड्स है जो मिड ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, उनको ट्राई कर सकते हैं। एक जोहान बोथा है बॉलर जो तीन से चार ओवर बॉलिंग कर लेते हैं, बहुत विकेट टेकिंग तो नहीं है इस टाइम पे, बट वही है कि अपने टाइम के एक ठीक ठाक बॉलर और प्लस अच्छे बैटर भी माने जाते थे, जब बैटिंग आती थी तो उसमें भी स्कोर करते थे। तो अभी फिलहाल के हिसाब से मेरे हिसाब से ये टीम बन रही है। थोड़ा सा कप्तानी वाइज कप्तानी में कंफ्यूजन रहने वाला है क्योंकि बहुत अच्छे ऑप्शंस नहीं है, बहुत अच्छे ऑलराउंडर्स दोनों टीमों के पास नहीं है और हमने देखा भी नहीं रिसेंट टाइम में परफॉर्म करते हुए। तो अभी फिलहाल के लिए मैं मॉर्ने वैन विक को अपना कैप्टन और डेविस को कैप वाइस कैप्टन कर रहा हूँ। इसके अलावा करना चाहें तो स्कॉट स्टायरिस एक अच्छे ऑलराउंडर हैं, एल्विरो पैटरसन एक अच्छे ऑलराउंडर हैं और अगर आप सिर्फ बैटिंग देखें तो रॉस टेलर, नील ब्रूम भी काफ़ी अच्छी बैटिंग कर लेते हैं। अगर आप बॉलिंग देखें तो बॉलिंग में मैं हमीश बेनेट का नाम लूंगा फर्स्ट बॉलिंग में, क्योंकि रिसेंट टाइम में 2020-21 में इन्होंने काफ़ी क्रिकेट खेली हुई है, इंटरनेशनल टीम से भी खेले हुए। तो फर्स्ट बॉलिंग में ये डेथ ओवर्स में आपके लिए कमाल कर सकते हैं, तो ट्राई कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा, पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।